हेलो स्टूडेंट्स फैलकम अगें टू लंगरे दितिमन तो देखिए राजिस्थान करमचारी चैन बोर्ट जैपूर के द्वारा लैब असिस्टेंट यानि प्रियोक साला सहायक और वीडियो इसका मेंस का स्लेबस जो है वो जारी हो चुका है तो लगबग सभी बच्चों ने वीडियो का पेपर जो है वो दिया था प्री में उनके अच्छे मार्क्स भी आए और वीडियो मेंस की तयारी भी कर रहे होंगे अब बच्चों के ये confusion है कि हम read के त्यारी करें, third grade की करें, second grade की करें, video की करें या प्रियोकसाला सहाय की करें तो एक बात तो मैंने आपको पहले ही clear कर दी थी, आप राजिस्थान के किसी भी exam की त्यारी करो मैंने जो आपको books बताई हैं, जिनको हम follow कर रहे हैं, जिनको course के द्वारा भी आपको पढ़ाया जा रहा है तो वो आपके second grade के paper, video का paper, प्रियोकसाला सहायक का paper, ठीक है, third grade जो exam होगा, उसका first grade, पसुधन सहायक तो वहाँ आपके वही syllabus जो है, वो आपका पूरा का पूरा काम में आएगा, आपको कोई भी book बदलने की जुरूत नहीं है, क्योंकि मैंने books ही आपको ऐसी बताई है, कि आप उनको ही पढ़ोगे बार बार, ठीक है, तो ये बहुत अच्छे से जान लीजिए, कि जिन books को मै follow करती हूँ, जिनको मैं आपको बताती हूँ, कि ये आपके आगामी, जो भी आपके exam होंगे, वहाँ आप किताबे नहीं बदलेंगे, बलकि उन्हीं को जो है, वो revision करेंगे, और बाकी जो syllabus होगा, उसको भी आप ध्यान देंगे, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो जो भ पर वन और पेपर टू, दो पेपर आपके होते हैं, ठीक है, तो यहाँ ये science वालों का है, इसी तरीके से, जिन बचों ने geography जो है, उससे बढ़ा है, या home science से बढ़ा है, फर्स्ट पेपर जीके का, बिलकुल समान है, कोई भी यहाँ पर बदलाव नहीं है, ठीक है, तो समा पेपर में, दूसरा है आपका current of your राजिस्थान, ये भी आपके है, थर्ड है विस्व भारत का सामानने ग्यान, तो ये भी आपके second grade के जीके के first paper में है, और सैक्षडिक मनोविग्यान, जिसको हम 8 unit में से 4 unit कर चुके हैं, ठीक है, कोर्स में, तो अब आप देख लीजिए यहाँ पर 100 question, 200 अंक, ये जो आपका first paper है, यहाँ आपको बिल्कुल भी सोचने की विजरूत नहीं है, कि हमें जो है, इसके लिए अलग से कहीं तयारी करनी है, आप कर ही रहे हो second grade के GK के first paper की, बिल्कुल वही है, 100 प्रशनों की संख्या आपकी वही रहेगी, जो आप वहा सामानने ग्यान, राजिस्थान का current affair, राजिस्थान का पूरा GK, ठीक है, अब आपको बिल्कुल भी घवराने की जुरूत नहीं है, कोई भी राजिस्थान में exam हो, हम books नहीं बदलेंगे, हम वही पढ़ेंगे, साथ ही देखिए, second paper जो है, वो आपका बदल जाता है, यहा तो यह भी paper आपका 100 नंबर का है, और 200 marks का है, यह भी 2 घंटे का है, तो यहाँ पर 2 paper होंगे, तो इतना तो आपको पता चल ही गया है, कि मैंने जो आपको बिल्कुल सही बात बताई है, आपको कोई भी नहीं बताईगा, कोई भी नहीं बताईगा, other coaching वाले, नए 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 आपको जो books बताई है, जिनको हम follow कर रहे है, मेरे जो hand return notes, जो course में बच्चों को मिल रहे हैं, वो सभी के सभी, यहाँ paper 1 में आपके काम आएंगे, चाहे वो second grade का first paper हो, प्रियोकसाला सहायक का हो, या वीडियो का हो, अभी हम वीडियो का syllabus देखेंगे, जब आप ठीक है, तो यहाँ पर प्रियोकसाला सहायक जो है, यहाँ पर objective question होगे, 49% आपको लाने है, negative marking होगी, और detail में syllabus भी दिया हुआ है, देख लीजी आप बहुत अच्छे से, राजिस्थान का इतिहास संस्कृती सामान ने ग्यान, तो वही इतिहास के प्रमुक स्रोत, जो आप प्रमुक राजवन्स और उनकी उतलब्दियां, यह सब आपकी चल रही है, आप ध्यान दें, बहुत अच्छे से, बुक्स जिनको हम पढ़ रहे हैं, हमारा राजिस्थान जो की अभी current में, स्कूल में चल रही है, तो वो सब इसमें आ जाएगा, ठीक है, इसके अलावा, यदि second grade की बात करें, तो वहाँ पर कुछ particular नाम ही दिये गए है, राजाओं के उनको पढ़ना है, तो वो भी cover हो रहा है, ठीक है, सब बैताएं जो है, वो कुछ ही दी गई है, जबकि आप तो 6 से 10 तक की वुक में सारी सब बैताएं पढ़ रहे हो, मुगल राजपू संब जो क्रामती है, वह है राजिस्थान के संदर में, अब आप बताएं यहाँ आपको क्या कुछ अलग से पढ़ना पढ़ा, कुछ भी नहीं अलग से पढ़ना पढ़ा, तो आपको मेरी बाते समझ में आ रही होगी, इसके बाद में नीचे देखिए, यहाँ पर वही किसान, जनजाति आंदोलन, प्रजामंडल आंदोलन, राजिस्थान का एकी करण, राजिस्थान का विकास महलाओं के संदर में, उसके बाद राजिस्थान की जौगरफी में देखें, तो वही इस्सिति विस्तार है, भौतिक विभाग है, अप वहाँ तंत्र है, जलवायू है, मि वहन, खनिज, संप्रदाएं अब आप बताईए इसमें से जोग्रफी में से भी आपके कुछ भी नहीं चूट रहा है सब आप पढ़ रहे हो इसके अलावा राजिस्थान का करंट अफियर वह भी वहाँ पढ़ रहे हो विस भारत का सामान ने ग्यान ये भी पढ़ोगे एजुकेशन साइकलोजी आपके चल ही रही है ठीक है? तो जीके का जो फर्स्ट पेपर है सेकिंड ग्रेट का थर्ड ग्रेट का जो पेपर रहेगा तो यही आपको पढ़ना होगा कुछ भी अलग नहीं करना होगा अब कई बच्चे बार-बार ये बोलते हैं NCRT के कुशन आंसर आप कराओ हाला कि बच्चों की डिमांड पर मैं करवाओंगी, टेंशन ना करें लेकिन NCRT में आपको ये बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, एक पॉइंट भी आपको नहीं मिलेगा, लेकिन क्योंकि बच्चे ज़्यादा डिमांड करते हैं तो उसके लिए मुझे सोचना भी पढ़ता है इंडियन यदि जोग्रफी की बात करें चाहे आप RBSC की बुक पढ़ रहे थे उनकी रिवीजन कर रहे थे जोग्रफी वही रहेगी, चाहे आप NCRT पढ़ो RBSC की पढ़ो ठीक है, बुक वही रहती है सेक्षडिक मनोविज्ञान भी हमेशा वही रहता है, बदलता नहीं है चाहे आप कोई भी एक्जाम दो जहां पर Education Psychology पूछी जाए तो इस तरीके से handwritten notes जो है, वह मैंने ऐसे तयार किये हैं कि आप कोई भी एक्जाम दो, वही रहेंगे हाला कि जो है एक बात मैं आपको बहुत अच्छे से clear कर दूँ, देखिए, अगर मेरा उद्देश्य ये होता, कि जादा से जादा बच्चे जो है, कोर्स इस वज़े से खरीदें, कि हमारा जो है, वह इससे बहुत जादा फायदा होने वाला है पायदा मैं बस इतना ही चाहती हूँ बच्चों का फायदा सबसे जादा एहम है, क्योंकि मैं इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझती हूँ ठीक है, अब आप लोगों पीडिएफ जो दी जाती है डाउनलोड की सुविदा वी जो है वो इस चैनल के द्वारा करवाई जाती है जो सभी कोचिंग वाले नहीं करते हैं कोई भी कोचिंग वाले आपको ये नहीं कहेगा कि आप जो है एक कोर्स खरीदें और आपको जो है इन सभी में फायदा होगा ठीक है क्योंकि वो हर कोर्स को जब भी लॉंच करते हैं वीडियो का अलग करेंगे प्रियोक साला साय का अलग करेंगे कहां तक आप कोर्स खरीदोगे उसके बाद दिखिए ग्राम विकास अधिकारी सीधी भरती 2021 तो यहाँ पर इसकीम और पाठे क्रम आया है मुख्य परिक्षा का मेंस का यह आपके 160 प्रशन होंगे 200 अंक होंगे 3 घंटे का आपको समय मिलेगा यहाँ पर भासा ग्यान पूछी जाएगी हिंदी इंग्लिस मैथ आएगा सामानने ग्यान आएगा भूगोल प्राकरतिक संसादन आएगा राजिस्तान के संदर में करशी और आर्थिक संसादन आएगा इतिहास और संस्कृति आएगा तो यहाँ पर भी सभी प्रशनों जो हैं भहु विकल्पी होंगे प्रशनों के अंक्समान होंगे और नेगटिव मार्किंग रहेगी पाठे करम यदि हम डेटेल में देखें तो हिंदी आपकी वही रहेगी जो आप व्याकरण पढ़ेंगे रीट में वही रहेगा ठीके अंग्रेजी में वही रहेगा उसके बाद मैथ देखिए यहाँ पर मैथ आपके पूछा जाएगा और सामान्य ग्यान जो है यह 20 मार्क्स का होगा जिसमें आपके जो समसामे घटनाएं यह 10 नंबर की होगी और साइंस पूछी जाएगी जनरल साइंस 10 मार्क्स की भूगल और प्राकरतिक संसादन आपके 30 मार्क्स का होगा इसमें वही सलेबस है जो कि आप पढ़ रहे हो ठीक है वही भूगलिक शेत्र, इस्थान, नदिया, पहाड, महादीप और पर्यावरन, वन्य जीवन मौसम, वनस्पती, मिट्टी मानव संसादन, भूगलिक शेत्र जनसंख्या की समस्याएं बेरोजगारी, गरीबी, अकाल, सूखा बढ़ता हुआ रेगिस्तान, राजिस्तान के प्राकर्तिक संसादन खनेज, वन, पानी, पसु संपदा, वन, जीव, वन, चन, रक्षन उर्जा की परंपरागत, गैर परंपरागत, श्रोत बुक्स जब हम पढ़ते हैं तो हमारे सारे टॉपिक ये कवर हो जाते हैं राजिस्तान के संदर में क्रशी और आर्थिक संसादन तो यहां आपकी सभी क्रशी और फसले ठीक है, उध्योग, व्रहल सिचाई, नदी घाटी, परियोजना सूखा, शेतर, विकास, परियोजना, इंदरा गांधी, नहर, परियोजना उध्योगों का विकास, उनका स्थान, कच्ची सामगरी पर आधारित, उध्योग खनिज आधारित, उध्योग, तो जो हम उध्योग का चैप्टर कर रहे थे जो हमने second grade की course में किया था तो वहां मैंने detail में करवा दिया उध्योग का chapter जहां पर कच्ची सामगरी पराधारेत, खनेजाधारेत उध्योग लगू ग्राम उध्योग, सब आ गया उसमें राजिस्थानी हस्तकला, आदिवासी उनकी अर्थविवस्था, ठीके आर्थिक योजनाएं, विकास संसाएं सहकारी आंदोलन, समविधान के 73 संसोजन के अनुप पंचायती राज संस्था का पूरा टॉपिक राजिस्थान के संदर्व में इतिहास और संस्कृति में यहाँ पर के पेपर में भी आप देख लीजिए कि क्या है यहाँ पर तो यहाँ पर भी देखिए लेंड मार्क, मुकेस मारक, साहित्तिक कारे पुनर जागरण, राश्ट्री एक्ता, सोतंतरता के लिए संगर्स, तो वही 1947 तक का पूरा पड़ते हैं ठीक है, मद्यकाली प्रस्टुहुमी इतिहास जो है, राजिस्थान के संदर में उन वहां का आर्थिक जीवन संगठन क्या रहा था सोतंतरता आंदोलन, राजनितिक जागरती इसमें वही आजाएगा, 1857 की क्रांती आजाएगा, किसान आंदोलन आजाएगा जनजाती आंदोलन आजाएगा ठीक है, 1857 की क्रांती आही जाएगी राजनितिक एक्ता, बोलिया, साहित्य बिल्खुल वही है आपका सेकंड ग्रेट के जीके का फर्स्ट पेपर यहाँ पर भी है राजिस्थन के तिहास और संस्कृती में संगीत, नरत्य, नाटक धार्मिक, विश्वास, लोक परंपरासंत, कवी वीर, पुरुस, लोक देवता, लोक देवियां हस्तकला, मेले, त्योहार, रीती रिवाज पोशाक, आभूशन, विसेश्त आदिवासी और जनजातियों के संदर में बहुत अलग से अच्छे तरीके से मैंने जनजातियों के रीती रिवाज भी करवाए हैं ठीक है तो यह आपका जो है वो वीडियो का स्लेबस है मेंस का बहुत अच्छे से आप देख लीजिए कि आप जो भी तयारी कर रहे हो आप किताबे ना बदले आप उन्ही को बारवा रिवाज करें बस मेंस के लिए आपको क्या करना है जो भासा ग्यान है हिंदी और इंग्लिस तो यह आप उसमें भी पढ़ेंगे रीट में भासा ठीके तो वहाँ आपके ये काम आएगी यहाँ आपको मैथ जो है वो आपको थोड़ा सा पढ़ना होगा ठीके और क्या पढ़ना होगा सामान्य ग्यान तो यहाँ दस मार्क्स का और यह चालिस मार्क्स का यही आपको लग से पढ़ना होगा बाकी आपका वही है तो यह आपका वीडियो का सिलेबस था उसके बाद पसुदन सहायक सीधी भरती जिन भी वच्चों ने इसका फॉर्म भरा है तो वो भी देख लें परिक्षा की स्कीम पाठे क्रम परिक्षा की यहां पर स्कीम क्या रह पर देंगे तो उससे संबंदित आपके जो है वो 80 अंक का आएगा ठीक है यानि 120 अंक जो है वो आपका कुशन पेपर होगा और 2 घंटे का समय दिया जाएगा तो यहां पर जो आपका 40 मार्क्स है यहां पर पूरा आप कवर कर ही रहे हैं पढ़ ही रहे हैं अलग से नहीं पर ना है वही आपको नियुंतम 40% मार्क्स लाने है यहां पर भी नेगेटिव मार्किंग होगी सिलेबस देखिए यहां पर भी बहुत अच्छे से माइन में बिल्कुल आपके सैट हो जाएगा कि अब हम क्या करें इतने सारे एक्जाम एक साथ आ गए सिलेबस जो है वो कै बिल्कुल समान राजिस्थन के इत्यास की स्रोत सब्वेताएं राजवन्स मुगल राजपूत इस्थापते कला के विचेशताएं जो अभी हमने डिसकस की थी आप खुद ही देख लीजिए बिल्कुल सेम टू सेम है सेकिंड गेट का फर्स्ट पेपर जो भी बच्चे बह भूगल भी मैंने करवा दिया है पूरा का पूरा वही है देख लीजी आप ठीक है वही इस्तिती विस्तार है राजिस्थान की मुख्य बोतिक शे बिभाग अपवातन जलवाई उम्रद्दा उसके बाद देखिए ब्रेटेनरी साइंस का जो आपका पार्ट बी का होगा त आप देख लें 10 पॉइंट जो है वो आपके सली बस में दिये हुए है पार्ट बी में तो यहां मेरा उद्देश्य क्या था जो बच्छे सेकंड गेरीट की जो तयारी कर रहे हैं ठर्ड गेरीट की जो करेंगे तो मेरा उद्देश्य यहां पर सली बस यही दिखाना है कि आप सभी नए इनके भी form डाले होंगे वीडियो के mains का जो है form डाला होगा तो वहाँ आप अच्छे से ये देख ले कि जो आप तयारी कर रहे हैं आपको बिल्कुल भी वहाँ से हटना नहीं है वही आपको books पढ़नी है ठीक है जो भी आप second grade के त्यारी कर रहे थे तो उन बच्चों को बहुत फायदा हुआ होगा जो हमारे channel से पहले से ही जोड़े हुए है तो देखिए दुबारा से मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहली बात 6 से 10 तक की राजिस्थान की जो complete complete GK है आपका इतिहास, भूगोल, पॉलिटी आपको जो है RBSC की जो book है उसमें बहुत अच्छे से मिल जाएगा अभी जो वर्तमान में हमारा राजिस्थान की book चल रही है वो आपके लिए best है, बिल्कुल best है ठीक है? और जो मैं आपको course में paper 1 GK का करवा रही हूँ second grade में तो वो यहाँ पर आप देख लीजिए topic wise मैंने वहाँ आपको करवाया है ठीक है? और वो भी notes जो है मेरे वो इन ही books के द्वारा तयार किये हुए है graduation तक की books के बहुत ही authentic books जो है उन ही का प्रियोग में करती हूँ इनसले बस के दिखाने के बाद भी मैं आपसे कभी नहीं कहूंगी कि वीडियो के लिए आप एक guide ले आओ प्रियोग साला सहायक के लिए आप guide ले आओ guide तो आपको लाने ही नहीं है जो भी आप पढ़ रहे हो वही आप पढ़िए ठीक है? और जो भाग B है जैसे इसके लिए आपको जो है वो अलग से तयारी करनी पड़ेगी तो इसके लिए जो है वो आप अलग से देखें, veterinary science के लिए अलग से देखें प्रियोग साला सहायक में जो आपका second paper है उसके लिए आप अलग से देखें लेकिन फिर भी इन सब के लिए भी आप book का सहारा ले जो की schools में चलती है उन्ही का सहारा ले तो बहुत ही good news है ये syllabus दिखाने का मेरा मकसद भी यही है कि read के जो भी बच्चे है 6 से 10 तक की जिन्होंने RBSC की notes जो है वो PDF जो है आपके भी काम आएगी इसके साथ साथ आपके जो भी छोटे भेन भाई हैं जो भी आगामी तैयारी करेंगे तो उनके लिए भी वो काम आएगी पार बार जो है ना तो पैसे खर्च करने की जुरूत है आपको ना ही other coaching में आप इतना परेशान हो ठीक है और बाकी ये मेरा उदेश्य था कि मैं आपको बिल्कुल सही सही बात जो है वो बताओं बाकी आप खुद समझदार है और आपकी मर्जी है आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं मेरा काम था आपको सही सला देना लेकिन जादा से जादा बच्चों को फैदा हो सके इसके बारे में मैं हमेशा सोचती हूँ तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जहां पर हम आगे की त्यारी करेंगे थैंक यू